नमस्कार, स्वागत है आपका Newz World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं Har Khabar Peni Najar। मथुरा में यमुना एक्सप्रेसवे पर डबल डेकर बस में हथियारों के बल पर लूट हो गई। यमुना एक्सप्रेसवे पर बेखौफ बदमाशों ने बस के यात्रियों के साथ हथियारों के बल पर लूटपाट की और लूटपाट की घटना को अंजाम देकर लुटेरे वहां से फरार हो गए। एक्सप्रेसवे पर लूट की घटना से पुलिस प्रशासन में भी हड़कंप मच गया और आला अधिकारी घटनास्थल पर पहुंच गए। थाना सुरीर इलाके में यमुना एक्सप्रेसवे पर रात दो बजे की ये घटना है। कुशीनगर में पुलिस अधीक्षक कुशीनगर सचिंद्र पटेल ने जनपद कुशीनगर के कोतवाली पडरौना थाने का औचक निरीक्षण और आगामी पंचायत चुनाव के मद्देनजर की गई तैयारियों का जायजा लिया। पुलिस कर्मियों को थाने में आने वाले आगंतुकों के साथ शालीनता पूर्वक विनम्र व्यवहार करने और उनकी समस्याओं को सुनकर तत्काल उन पर आवश्यक कार्रवाई करने के लिए निर्देशित भी किया। बुलंदशहर में बदमाशों के हौसले लगातार बुलंद हैं। बदमाश तीमारदार ने डॉक्टर पर पिस्तौल तान दी, जो सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। वहीं डॉक्टर पर पिस्टल तानने का वीडियो अब सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रहा है। बता दें, पिस्टल तानने वाला बदमाश का नाम सोनू बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि सोनू पर पहले से ही कई संगीन मामले दर्ज हैं। क्लिनिक पर डॉक्टर और सोनू के बीच किसी बात को लेकर कहासुनी हो गई थी, जिसके बाद सोनू ने डॉक्टर पर पिस्टल तान दी। प्रतापगढ़ में सादी वर्दी में गए पुलिस वालों से शराब माफिया धर्मेंद्र सिंह भिड़ गया। बता दें, अवैध शराब प्रकरण में गंभीर धाराओं में धर्मेंद्र सिंह पर मुकदमा पहले से ही दर्ज था। मुकदमा लिखने के बाद शराब माफिया फरार चल रहा था। अंतु कोतवाली क्षेत्र के समोगा थरौली गांव का ये पूरा मामला है। सिंगरौली एनसीएल जयंत परियोजना कॉलोनी के एक आवास में घुसकर महिला का हाथ पैर बांधकर दिन दहाड़े लूट डकैती की वारदात करने वाले तीन आरोपियों को विद्यानगर पुलिस ने उड़ीसा से धर दबोचा है। पुलिस कंट्रोल रूम में घटना का खुलासा करते हुए एसपी वीरेंद्र सिंह ने बताया कि आरोपियों के कब्जे से करीब साठ लाख के सोना चांदी नकदी के लूट की घटना को अंजाम दिया गया था, जिसे बरामद कर लिया गया है। ललितपुर में पुलिस के सामने दबंगों की दबंगई का वीडियो कैमरे में कैद हो गया। दरअसल नशेड़ी दबंगों ने बाइक सवार को जमकर पीटा। करीब पंद्रह मिनट तक बेरहमी से पीटते रहे, लेकिन हैरान करने वाली बात यह थी कि वहां ड्यूटी पर तैनात पुलिस मूक दर्शक बनी रही और सदर कोतवाली क्षेत्र के सावरकर चौक का यह पूरा मामला है। पीलीभीत में पुरानी रंजिश को लेकर युवक को गोली मार दी गई, जिसके बाद गंभीर हालत में युवक को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। इतना ही नहीं, पहले भी युवक पर जानलेवा हमला हो चुका है और आरोपी युवक के खिलाफ पहले से ही मुकदमा दर्ज है। बता दें, थाना देरिया इलाके के जसपुर गांव का यह पूरा मामला है।
प्रतापगढ़ में कुंडा कोतवाली डीपी सिंह और शराब माफिया सुधाकर सिंह के फोटो वायरल होने का मामला मामले में अब सफाई दी गई है। दरअसल कहा जा रहा है कि जो फोटो वायरल हुआ है वो लगभग 10 महीने पहले ही की बताई जा रही है। रिटायर्ड कुंडा सीओ राधेश्याम की विदाई समारोह की वो तस्वीर बताई जा रही है। विदाई समारोह में जिले के कई वरिष्ठ अधिकारी भी मौजूद थे। प्रदेश में पंचायत चुनाव का आगाज हो चुका है। चुनाव की अधिसूचना जारी की गई है। गांव प्रधान और जिला पंचायत सदस्य अपने अपने भाग्य आजमाने में लगे हुए हैं। तमाम मुद्दे को लेकर जिला पंचायत प्रतिनिधि शैलेंद्र यादव से बातचीत भी की गई। लगातार काफी दिनों से गुजरात के सभी शहरों में और गांवों में कोरोना की नई ट्रेड के मरीज लगातार बढ़ते जा रहे हैं और हर दिन कोरोना की वजह से मृतकों की संख्या भी बढ़ रही है। इसी वजह से गुजरात हाईकोर्ट ने गुजरात सरकार को आदेश दिया है कि तीन चार दिन का लॉकडाउन जरूरी है। गाइडलाइंस के हिसाब से सभी इसे सख्ती से पेश आए और गाइडलाइंस का पालन कर पाएं। बुलंदशहर में गेहूं के खेत में युवक की अधजली लाश मिली। दरअसल कल मृतक के परिजनों ने शिकारपुर में मृतक की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। पुलिस ने पंचायतनामा की कार्रवाई करने के बाद शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। हत्यारे और हत्या के कारण को पुलिस तलाशने में जुटी हुई है। बता दें बुलंदशहर के शिकारपुर कोतवाली क्षेत्र के पूठा सुजापुर गांव के बाहर स्थित खेतों का यह पूरा मामला है। पीलीभीत में डीएम के निरीक्षण से पहले ब्लॉक में अव्यवस्थाएं दिखी। बिना मास्क के लोग घूमते नजर आए। इतना ही नहीं, ब्लॉक परिसर में बिना एंट्री के लोग घुसते नजर आए। बड़खेड़ा ब्लॉक परिसर का ये पूरा मामला है। उत्तर प्रदेश के मेरठ में सनसनीखेज वारदात सामने आई है। भगवानपुर थाना क्षेत्र के नगला साहू गांव निवासी छह महीने की गर्भवती की दहेज में कार नहीं मिलने पर हत्या कर दी गई। घटना के बाद पति और अन्य लोग फरार हो गए हैं। सूचना पर पहुंची पुलिस ने मायके पक्ष को सूचना देते हुए शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मायके वालों ने पति, सास, ससुर और अन्य पर हत्या का आरोप लगाया है। परिजनों का कहना है कि महिला की गला दबाकर हत्या की गई है। औरैया में पुलिस और स्वाट टीम ने अवैध तमंचा फैक्ट्री का भांडाफोड़ किया है। पुलिस ने तीन अंतर्राज्यीय असला तस्करों को गिरफ्तार किया। साथ ही मौके से छह देशी पिस्टल, एक तमंचा और तीन जिंदा कारतूस सहित कई बने अवैध असला बरामद किया है। अछल्दा थाना क्षेत्र के कांशी राम कॉलोनी में अवैध असला की ये फैक्ट्री चल रही थी। Har Khabar Peni Najar में बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए Newz World India.